दोस्तों, अगर आप लोगों के YouTube चैनल से कोई भी वीडियो YouTube ने रिमूव कर दी है या फिर डिलीट कर दी है तो आप लोगों को उस वीडियो को YouTube के ऊपर फिर से कैसे लेकर के आना है, आज की इस वीडियो के अंदर आप सभी जनों को मैं बताने वाला हूं और फुल एक्सप्लेन भी यहां पर करने वाला हूं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और काफ़ी ज़्यादा मस्त भी यहां पर जो वीडियो होने वाली है। तो अगर कोई चैनल के ऊपर पहली बार है, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो हमेशा मिलती रहेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी जनों को बता देता हूं कि YouTube के ऊपर आपकी कोई सी भी वीडियो, यानी कि किसी भी टॉपिक के ऊपर कोई भी वीडियो बनी हुई है, अगर YouTube की तरफ से आपकी वीडियो को डिलीट कर दिया गया है या फिर आप लोगों ने ही गलती से वीडियो को डिलीट कर दिया है, उस वीडियो के ऊपर अच्छे खासे व्यूज़ होंगे, अच्छे खासे यहाँ पर जो वीडियो आपके सब्सक्राइबर वगैरह लेकर के ही होगी, या फिर उस वीडियो पर आपको अच्छे खासे लाइक और कमेंट मिले होंगे। तो आप लोग वीडियो डिलीट होने के कारण चैनल की रीच तो घटी गई होगी और वीडियो के ऊपर जितने व्यूज़ वगैरह आ रहे होंगे वो भी घट गए होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि चैनल के ऊपर जितना भी ट्रैफिक वगैरह आ रहा होगा वो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो डैमेज हुआ ही हुआ होगा। तो आप लोगों को उस वीडियो लाने के लिए सबसे पहले एक काम करना पड़ेगा। वो काम ये है कि आप लोगों को उस वीडियो का, अगर आपकी वीडियो डिलीट हो गई है, रिमूव हो गई है, तो भी हम सभी जनों को उस वीडियो का जो लिंक जो है वो हम सभी जनों को शो होता है। कहाँ शो होता है? वो आपको शो होता है क्रोम ब्राउज़र के अंदर। तो आप सभी जनों को अपने क्रोम ब्राउज़र के अंदर से उस वीडियो का जो लिंक है उसको कॉपी कर लेना। ऊपर की साइड में यहाँ पर जो लिंक वगैरह होता है तो आप लोगों को एकदम आसानी से उसको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में आप सभी जनों को क्या करना है, आप लोगों को अपने YouTube के ऐप को यहाँ पर जो ओपन करना है। YouTube के ऐप को आप लोग जैसे ओपन करोगे उसके बाद में आप सभी जनों को जाना है अपने चैनल के ऑप्शन के लोगों के यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है, इस ऑप्शन पर क्लिक करना। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में यूवर चैनल जब भी आप लोग ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो ऑप्शन आने वाले हैं। अब ऊपर की साइड में यहाँ पर जो तीन यहाँ पर जो है डॉट हम सभी जनों को दिखाई दे रहे हैं, इन तीन डॉट के ऑप्शन के ऊपर हम लोग क्लिक करते हैं। दोस्तों यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, हमारे सामने एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है हेल्प एंड फीडबैक का। मैं इस ऑप्शन को सेलेक्ट यहाँ पर कर लेता हूँ। अब हम सभी जनों को यहाँ पर क्या करना है, हम सभी जनों को नीचे की साइड में नीड मोर हेल्प यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस ऑप्शन के ऊपर हम सभी जनों को क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट अस और यहाँ पर सेंड फीडबैक। तो आप सभी जनों को कॉन्टैक्ट अस का जो ऑप्शन है इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे आप सभी जनों से पूछा जाएगा भाई किस कारण आप लोग यहाँ पर मिलना चाहते हो, तो आप लोग यहाँ पर सर्च कर लेना वीडियो और यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं रिमूव, रिम, वीडियो रिमूव के कारण हम यहाँ पर मिलना चाहते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा एप्पल पॉलिसी, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन के ऊपर हम लोग क्लिक कर देंगे, remove clip content from YouTube, sign in YouTube studio, from left handle menu select content, click the thumbnail of the video that you want to edit, from the left hand menu click editor, select option, revert और revert to original, remove any edit.
that you made to your video. ये ऑप्शन उन्होंने बता दिया कि आप लोगों को सेटिंग के अंदर जाना है, यही काम आप लोगों को करना है। अगर आप लोग फिर भी इस चीज़ से संतुष्ट नहीं हो तो नेक्स्ट के ऑप्शन के ऊपर आप लोग क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे, दो ऑप्शन आप लोगों को सामने दिखाई दे रहे हैं, एक है चैट का, दूसरा है मेल का। तो आप लोग YouTube से मेल के ऊपर बात करना चाहते हो तो आप मेल का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो, चैट से करना चाहते हो तो आप चैट सेलेक्ट कर सकते हो। तुरंत मेरे को लगता है कि आपको अगर रिप्लाई जवाब चाहिए तो आप लोग चैट ऑप्शन करो, ये थोड़ा फास्ट रहेगा। मेल के ऊपर भी जल्दी रिप्लाई मिल जाता है, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा चैट के ऑप्शन को। मैं चैट के ऑप्शन के ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर हम सभी जनों को फर्स्ट नेम डालना पड़ेगा, जो कि हमारे चैनल का है U-Tips, लास्ट नाम इसका आ गया है टिप्स, और चैनल का यहाँ पर जो यू आर एल है वो हम सभी जनों को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करना पड़ेगा। You can we help you, how can we help you यहाँ पर लिखा हुआ है, किस तरीके से हम आपकी मदद कर सकते हैं। तो जो आपका वीडियो के अंदर इशू आ रहा है वो इशू आप लोगों को यहाँ पर लिखना पड़ेगा कि भाई जो हमारी YouTube की तरफ से वीडियो है उस वीडियो के अंदर ऐसा कोई भी गलत नहीं था, YouTube की पॉलिसी के खिलाफ कोई भी ऐसी चीज़ नहीं थी, हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल कॉन्टेंट है, वो वीडियो YouTube ने हमारी डिलीट कर दी है, तो प्लीज़ उसको एक बार रिव्यू करो, उसको देखो। Is your issue about to यहाँ पर स्पेसिफाई वीडियो, तो आप लोग यहाँ पर येस नो के अंदर जवाब दे सकते हैं। आपकी जो वीडियो यहाँ पर रिमूव कर दी है उसका स्क्रीनशॉट आप लोगों को चूज फाइल करना है, then आप लोगों को सबमिट के ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। ये चीज़ें करने के बाद में सबमिट करोगे, आपका सबमिट का काम पूरा हो जाएगा। जो भी अगर YouTube की टीम से गलती हुई है, आपकी वीडियो सही है फिर भी उसको रिमूव कर दिया गया है, डिलीट कर दिया है, कोई भी रीज़न रहा है, अगर उसमें आपकी कोई भी गलती नहीं है तो आपकी वीडियो हंड्रेड एंड टेन परसेंट मैं आप लोग को देता हूँ, दो सौ परसेंट मान करके चलो आपकी वीडियो वापस YouTube के ऊपर आ जाएगी। तो इस तरीके से आप लोगों को काम करना पड़ेगा। तो मुझे लगता है इस वीडियो से आप लोगों की बहुत ज़्यादा हेल्प हुई होगी, और ऐसी ही वीडियो आप लोगों को आगे भी चाहिए तो भाई सब सब्सक्राइब करना पड़ेगा आपका अपना चैनल YouTube और थोड़ा सा सपोर्ट करना पड़ेगा YouTube चैनल को। तो देखते हैं आप लोग इस वीडियो को कितना ज़्यादा शेयर करते हैं। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।